हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जोपड़े में पालने से सो रही छे मां की मासूम जिन्दा जल गई महीं दो मासूमों ने जोपड़ी में से बाहर भाग कर जान बचाई आसपास के लोग मदद के लिए दोड़ पड़े लोगों की मदद से आग पर काबू पाया गया लेकिन तब तक आवास को मासूम जल कर खाक हो गई समीप फरती चनार गाउं की भवनाफली में कल बुदवार देश शाम को मीठा लाल पुत्र जोगाजी गरासिया की घास भूस से बनी जोपड़ी में अचानक आग लग गई अग्यात कारणों से लगी आग के चलते कच्चा जोपड़ी आग की गोले में तबदील हो गई जोपड़ी में पालने में सो रही छे माँ की मासूम जिन्दा जल गई वही दो बच्चों ने जोपड़ी में से बाहर भाग कर जान बचाई आसपास के लोग मदद के लिए दोड़ पड़े धोधो कर जल रहे जोपड़ी पर पानी डाला गया कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पालिया गया लेकिन तब तक कच्ची जोपड़ी पर पालने में सो रही छे माँ की मासूम जिन्दा जल गई साथी परिवार के आवश्चक दस्तावेस 9500 रुपए की नगदी वह घर का सारा सामान खाक हो गया दर्दनाख हाथसे से शेत्र में शोक की लहर प्याप्त हो गई मदद की दरकार पेड़ित मेठाला की और से शेत्री विथायक जकसी रामकोली से मदद की गुहार की गई पेड़ित और से विथायक को दिये गए ग्यापन के अनुसार उसकी आवास ये जोपड़ी में अग्याद कारणों से आग लग गई उसकी छे माँ की बालिका की दर्दनाक मौत हो गई घरेलो सामान नगदी जलकर खाक हो गए उसका आशियाना उजड़ गया उसके माता पिता की पूर्व मृत्य हो चुकी है वो मजदूरी का कारे करता है परिवार के आवश्यक दस्तावेस 9500 की नगदी वो घर का सामान जलकर खाक हो गया ग्यापन में आपात कालीन सहायता दिलाने की मांग की गई विदान सपा में गुंजा मामला मामले की गंबीरता की चलते विधायक जक्सी दाम कोली ने विधान सपा में पुर्जोर तरीके से मामले को उठाया पेड़त परिवायक और घर वा सहायता उपलब करवाने की मांग की सरकार से मदद वा आवश्य कारवाई करने की मांग की जागरुक टिवी के लिए आपुरोड से मनोच चौरस्या की रिपोर्ट